नमस्कार जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Fourth Pillar. आज अपने सीरीज में आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे दुमका की नाला विधानसभा सीट की। नाला वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष रवींद्रनाथ महतो की सीट है। रवींद्रनाथ झारखंड निर्माण के बाद एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3-3 बार नाला से विधायक निर्वाचित हुए हैं। सीटिंग विधायक होने के नाते झामुमो से एक बार फिर रवींद्रनाथ महतो पर ही दाव लग सकता है, इसकी प्रबल संभावना है। लेकिन हम आपको बता दें कि अपने सीरीज में हम झारखंड की कुछ ऐसी विधानसभा सीटों का विश्लेषण कर रहे हैं जहां 2019 में भाजपा AJSU के एक साथ नहीं होने का खामियाजा NDA को उठाना पड़ा था। हम बात कर रहे हैं 2019 के चुनावी आंकड़ों की। 2019 में अगर भाजपा AJSU एक साथ होते तो झारखंड के चुनावी नतीजे कुछ और हो सकते थे। अब बड़ा सवाल यह है कि अब झारखंड में जब भाजपा AJSU एक साथ चुनाव लड़ने वाले हैं तो क्या भाजपा सरकार बनाने में सफल होगी? हम इससे पहले झारखंड की कई सीटों की चर्चा कर चुके हैं। इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे नाला विधानसभा सीट की। चुनाव आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2019 के चुनाव में नाला से झामुमो प्रत्याशी रवींद्रनाथ महतो की जीत हुई थी। रवींद्रनाथ महतो को इकसठ हजार तीन सौ छप्पन वोट मिले थे। वहीं भाजपा प्रत्याशी सत्यानंद झा को सत्तावन हजार आठ सौ छत्तीस वोट मिले। भाजपा और झामुमो के बीच कांटे की टक्कर रही। वहीं AJSU प्रत्याशी माधव चंद्र महतो को सोलह हजार सात सौ अठहत्तर वोट मिले। भाजपा और AJSU के कुल वोट को मिला दिया जाए तो इनका टोटल चौहत्तर हजार छह सौ चौदह वोट होते हैं, यानी ये वोट झामुमो को मिले वोट से तेरह हजार दो सौ अंठावन वोट अधिक हैं। नाला में झारखंड मुक्ति मोर्चा का खास दबदबा है। इसका अंदाजा हम नाला के विधानसभा चुनाव के इतिहास को देखकर लगा सकते हैं। 2005 से 2019 तक हुए चुनाव में यहां से भाजपा ने सिर्फ एक बार ही जीत हासिल की है। 2005 में रवींद्रनाथ महतो झारखंड मुक्ति मोर्चा के टिकट से जीते थे। 2009 के विधानसभा चुनाव में भाजपा के सत्यानंद झा ने रवींद्रनाथ महतो को हराकर विधानसभा पहुंचे थे। 2014 के विधानसभा चुनाव में रवींद्रनाथ ने अपनी हार का बदला लिया और भाजपा प्रत्याशी सत्यानंद झा को हराया। 2019 में भी रवींद्रनाथ महतो ने अपनी जीत दोहराई। 2019 में Hemat Soren की सरकार बनने पर हेमंत सरकार ने रवींद्रनाथ महतो को सर्वसम्मति से 7 जनवरी 2020 को झारखंड विधानसभा का अध्यक्ष चुना। बता दें, रवींद्रनाथ महतो साल 1990 से झारखंड मुक्ति मोर्चा से जुड़े हैं। वे उन्नीस सौ पंचानवे में झारखंड स्वायत्त परिषद के पार्षद भी रहे। रवींद्रनाथ महतो झारखंड अलग राज्य के आंदोलन में जेल भी गए। वे झारखंड आंदोलन में सक्रिय रहे थे। नाला विधानसभा में मुख्य रूप से मुकाबला झामुमो और भाजपा के बीच ही रहा है। रवींद्रनाथ महतो और सत्यानंद झा ने कुर्सी की लड़ाई लड़ी। संभवतः 2024 में भी यहां झामुमो भाजपा के बीच ही टक्कर होगी। हालांकि अब प्रत्याशी कौन होगा इस पर पार्टियां मंथन कर रही है। फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहें the Fourth Pillar.